किसी शब्द से जिसका एक अर्थ होता है, ध्वनि इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों है? अगर आप ध्वनि को स्पर्श करते हैं तो आप सृष्टि को छू रहे होते हैं। अगर आप किसी शब्द को स्पर्श करते हैं तो आप बस इंसान की मनोवैज्ञानिक संरचना में प्रवेश करते हैं। ध्वनि की शक्ति को कम न समझें, इसका हर चीज़ पर असर होता है। मंत्र ध्वनियों का एक संयोजन या मेल है। अगर आप संयोजन का ठीक से उच्चारण करते हैं तो यह आपके लिए सृष्टि के अंदर एक द्वार खोल देगा।
नमस्कारम सद्गुरु। अर्थ को जाने बिना क्या मंत्रों का जाप करना ठीक है?
मंत्रों का कोई अर्थ नहीं होता। देखिए, मंत्र के दो आयाम होते हैं।
Mantras are not supposed to have any meanings in the tradition.
मंत्रों से कोई अर्थ रखने की उम्मीद नहीं की जाती। इस परंपरा में विभिन्न प्रकार के मंत्र हैं। दुर्भाग्य से जो मंत्र सामान्य रूप से जाने जाते हैं, उनके अर्थ दिए गए हैं ताकि लोग इनसे जुड़ सकें। क्योंकि बहुत से ऐसे मूर्ख लोग हैं जो ऐसी किसी भी चीज़ के साथ शामिल नहीं हो सकते जो अर्थहीन हो। इसीलिए वो सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रमा, पूर्णिमा, हर चीज़ से वो चूक जाते हैं, क्योंकि उनका कोई मतलब नहीं है। पूर्णिमा का क्या मतलब है? कोई मतलब नहीं है। अगर आप प्यार में हैं, सिर्फ़ तभी इसका काफ़ी मतलब होता है, वरना यह है क्या? कुछ नहीं। इसके कोई मायने नहीं है। इसका मतलब है कि ये उपयोगी नहीं है। तो इस धरती पर सारे बेवकूफ़ केवल काम की चीज़ें ही करेंगे। हाँ, क्योंकि उनके पास जीवन को और जीवन के कई पहलुओं को पहचानने की कोई बुद्धिमत्ता नहीं है। ऐसा इसीलिए नहीं है क्योंकि आपने इनके साथ एक बेवकूफ़ी के मायने जोड़ दिए हैं। ये वैसे भी मौजूद हैं। आपसे परे इसका अस्तित्व है। ये आपसे पहले मौजूद था, ये आपके बाद भी मौजूद रहेगा। ऐसा इसीलिए नहीं है क्योंकि आप इसे एक मायने दे देते हैं तो ये उपयोगी हो गया है या उपयोगी नहीं हुआ। तो दुनिया में बेवकूफ़ लोग केवल अर्थपूर्ण चीज़ें करेंगे। वो बुद्धिजीवी हो सकते हैं, लेकिन जीवन के प्रति मूर्ख। उन्हें जीवन की कोई समझ नहीं है। अगर आपके पास जीवन की समझ है तो आप देखेंगे कि वो सबसे अर्थहीन चीज़ें ही हैं जो वाकई आपको जीवंत रखती हैं। क्या ऐसा नहीं है? नहीं। इसीलिए उन्होंने दो तरह के मंत्र बनाए। मंत्रों का एक बड़ा समूह जिसका कोई अर्थ नहीं है, सिर्फ़ शुद्ध ध्वनि। आप हमारे संगीत में भी इसे देखेंगे। यक्ष कार्यक्रम अभी समाप्त हुआ है और हमारे कई लोग जो अर्थ खोज रहे थे वो पूरी तरह से ऊब गए थे क्योंकि वो 40 मिनट तक आलाप आ कर रहे थे।
कुछ तो कहिए, कम से कम शिव, शंभो, कुछ तो बोलिए। नहीं, आ, टिंग टिंग। वो समझ नहीं पा रहे हैं क्योंकि ये ध्वनि के बारे में है। ऐसा क्यों है कि एक शब्द से जिसका कोई अर्थ है, ध्वनि इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है? अर्थ इंसान के दिमाग में बने हैं। ध्वनि सृष्टि का सार है। अगर आप ध्वनि को स्पर्श करते हैं तो आप सृष्टि को छू रहे होते हैं। अगर आप किसी शब्द को स्पर्श करते हैं तो आप इंसान की सिर्फ़ मनोवैज्ञानिक संरचना में प्रवेश करते हैं। इंसान की मनोवैज्ञानिक संरचना मुख्य रूप से एक खास तरह का पागलपन है। हम इसका आनंद ले सकते हैं, हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वास्तव में ये एक खास किस्म की काल्पनिक व्यवस्था है। ध्वनि सृष्टि का एक मूलभूत पहलू है। अगर ध्वनि पर आपकी महारत है तो एक खास तरीके से आपको सृष्टि पर महारत हासिल है, क्योंकि
Creation is just a complex amalgamation of sounds. It's the blueprint of creation.
सृष्टि ध्वनियों का बस एक जटिल सम्मेलन है। यह सृष्टि का खाका है, लेकिन अर्थ इंसानी चीज़ें हैं। आप जानते हैं कि एक ही शब्द के अलग अलग भाषाओं में अलग अलग मायने होते हैं। यहाँ तक कि भारत में भी आप ये जानते हैं, एक ही शब्द के अलग अलग मायने होना इसलिए है क्योंकि ये पूरा इंसान के द्वारा गढ़ा गया है। ध्वनि गढ़ी हुई नहीं है, ध्वनि सृष्टि का हिस्सा है, ध्वनि अस्तित्व का हिस्सा है, ध्वनि सृष्टि के सृजन का हिस्सा है। अभी पूरी सृष्टि एक खास तरीके से स्पंदित हो रही है। आप इसे सुन नहीं सकते, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन
But the words and meanings are a human making.
शब्द और अर्थ इंसान के बनाए हुए हैं। सिर्फ़ एक साजिश के रूप में इसके मायने हैं। जब मैं साजिश कहता हूँ तो क्या आप सुनते हैं कि झिंगुर क्या कह रहा है? वो क्या कह रहा है? आप नहीं जानते, लेकिन वो बात कर रहे हैं, वो भी आपकी तरह ही हैं। उनमें से कुछ बस ध्वनि पैदा कर रहे हैं, केवल आलाप कर रहे हैं। सिर्फ़ ध्वनि, केवल ध्वनि का आनंद। सृष्टि का आनंद लेने का एक मायने में मतलब है उसकी ध्वनि का आनंद लेना। अगर आपके पास सुनने के लिए उत्सुकता नहीं है, अगर आपके पास ध्यान देने की उत्सुकता नहीं है, तो आप असल में सृष्टि के किसी भी पहलू का आनंद नहीं ले सकते। आप सिर्फ़ अपने सिर में चल रहे मनोवैज्ञानिक ढांचों का आनंद लेंगे। तो यही कारण है कि ज़्यादातर इंसान बोलना चाहते हैं, ज़्यादातर समय वो बातें करना चाहते हैं। इसीलिए नहीं कि उन्हें कुछ कहना है, इसीलिए क्योंकि उन्हें अर्थ निकालने हैं। बस मौन या ध्वनि दोनों ही बहुत अभिभूत करने वाले होते हैं। इसीलिए जब हम आध्यात्मिक प्रक्रिया कहते हैं तो पहली चीज़ है मौन।
अगर आप मनोवैज्ञानिक रूप से बहुत स्थिर हैं तो हम कह सकते हैं, ठीक है, तीस दिन का मौन, साठ दिन का मौन।
If you are uh, stable, you may say, okay, thirty days silence, sixty days silence. If you're psychologically fragile,
अगर आप मनोवैज्ञानिक रूप से नाजुक हैं तो हम कहेंगे, ठीक है, तीन दिन। तीन दिन में भी लोग पागल हो जाते हैं।
three days also crazy, we say, okay, half a day up to noon, you blabber, they usually
हम कहेंगे, ठीक है, आधा दिन का मौन, दोपहर तक का मौन। उसके बाद आप बकबक करें। आमतौर पर दोपहर के बाद वो इसकी कमी पूरी कर लेते हैं। आप में से जो लोग बहुत बातें करते हैं, आप जानते हैं कि अर्थ निरर्थक है।
those of you talk a lot, you know, meaning is meaningless. You can simply talk.
आप बस बात कर सकते हैं।
A whole lot of they can
बहुत सारे लोग इसमें माहिर हैं। वो बिना किसी मतलब के बस यूँ ही बोलते रहते हैं।
the importance of sound. They can go on talking without making any meaning.
वो बिना किसी अर्थ के बात करते रह सकते हैं।
Now, if you were a bird, we would
अब अगर आप एक चिड़िया हैं तो हम आपको माफ कर देंगे। अगर आप ये हैं तो हमारे लिए ठीक होगा।
if you were, we would or you would be
या अगर आप एक संगीतकार हैं तो आपका व्यर्थ ध्वनियाँ करना ठीक होगा। अगर आप बोल रहे हैं तो आपसे कुछ अर्थपूर्ण कहने की उम्मीद की जाती है। तो मंत्र को कहना नहीं है, बस इसका जाप करना है।
spoken, chanted,
जाप के मायने हैं कि ये जाप ध्वनि का होता है, अर्थ का नहीं।
the meaning.
भाषण का अर्थ होता है, शब्दों का अर्थ होता है, लिखित शब्द और बोले गए शब्द।
Meaning the word, words and
जाप से अर्थ का संबंध नहीं है।
meaning does a chant,
जाप बस एक ध्वनि है, एक गूंज है।
reverberation.
तो अगर आप अगर आप अर्थ नहीं जानते तो मेरी राय से यह जाप करने का सबसे अच्छा तरीका है।
You uh, don't know the meaning.
बस पूरी तरह से ध्वनि के साथ शामिल होकर इसका उच्चारण करना है। लेकिन सबसे पहले आप जो बोल रहे हैं, क्या ये एक मंत्र है या एक भजन है या ये एक संकीर्तन है, आपको इस पर गौर करना चाहिए।
Just look at
अगर ये एक मंत्र है, मंत्र का अर्थ है शुद्ध ध्वनि, इसका कोई अर्थ होना जरूरी नहीं है। आप इसे जो चाहे अर्थ दे सकते हैं, जिस भी अर्थ से आप शुरुआत करना चाहें, क्योंकि अर्थ के बिना आप इसमें शामिल नहीं हो सकते।
meaning you
लेकिन एक बार जब आप जान जाते हैं कि कैसे शामिल होना है, तो आपको इसे कोई अर्थ नहीं देना चाहिए।
Om Namah Shivaya.
का मतलब ये नहीं है कि आप किसी पहाड़ के ऊपर किसी चीज के साथ बैठे एक आदमी की कल्पना कर रहे हैं और उसके आसपास कुछ हो रहा है।
happening around him, no.
नहीं। शुरुआत में अगर यही एकमात्र तरीका है जिससे आप इसमें शरीक हो सकते हैं, तो आप शिवकाशी वाले कैलेंडर को देख सकते हैं, ठीक है? एक बार जब आप जान जाते हैं कि ध्वनि के साथ कैसे शामिल हो, तो आप इस आदमी से छुटकारा पा लीजिए, उसकी जरूरत नहीं है, वो एक व्यवधान है। मैं लोगों को संयमा में बताता हूं, वो जप करते होते हैं, उनका सवाल होता है कि अगर शिव आते हैं तो? मैं उन्हें तमामों बार पुकार रहा हूं, अगर वो आए तो? अगर वो आते हैं तो उन्हें अनदेखा कर दीजिए, क्योंकि मंत्र के बारे में ये चीज नहीं है।
About
मंत्र ये है कि आप खुद को ध्वनि में शामिल करते हैं, क्योंकि आप स्वयं, आपका भौतिक रूप ध्वनि का एक खास पैटर्न है।
sound, certain pattern of sound,
अभी आप खुद को ध्वनि के एक अलग पैटर्न में बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि ये ध्वनि एक अधिक विशाल ध्वनि तक पहुंचने का जरिया बन जाए, जिसे आप ब्रह्मांड कहते हैं।
larger sound
ध्वनियों की एक अधिक विशाल व्यवस्था की प्रकृति ब्रह्मांडीय है।
in nature.
अब आप कुछ मौलिक ध्वनियों का एक खास क्रम में उपयोग करते हैं। आपको पता है, तिजोरी में, तालों में, तालों को कॉम्बिनेशन ताला कहा जाता है। तो आपको इसे खोलने के लिए इसका सही तरीका या क्रम पाना होगा। तो मंत्र एक कॉम्बिनेशन है। अगर आप सही कॉम्बिनेशन पा जाते हैं तो ये आपके लिए सृष्टि के अंदर एक द्वार खोल देगा। अर्थ अहम नहीं है। आप इसे जो भी अर्थ देते हैं, कितना भी ऊँचा या नीचा आपको लगता है कि अर्थ अहम है, असल में अर्थ एक गढ़ी हुई चीज है। ये एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है। इसका कोई अस्तित्वगत अर्थ नहीं है।
No word has any existential meaning.
किसी शब्द का कोई अस्तित्वगत अर्थ नहीं है। अभी हम जो भी हिंदी शब्द बोल रहे हैं उसका पेड़ों के लिए कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर आप आप असल में आजमा सकते हैं, ये प्रयोग किए गए हैं। अगर आप यहाँ बैठकर खूबसूरती से गाते हैं, मैं वो नहीं कर सकता, लेकिन अगर हम यहाँ बैठकर वाकई में गाते हैं ठीक से आ, तो पेड़ पेड़ फूलों से भरा हुआ है। ये यक्ष के कारण हो सकता है, ठीक है? बारिश ने इसमें मदद की है, लेकिन ध्वनि की शक्ति को कम न समझें। ध्वनि की शक्ति को कम करके ना आंकें, इसका हर चीज पर असर होता है। या अगर आप एक मंत्र का जाप करते हैं तो पेड़ इसका उत्तर दे सकता है। अगर आप संगीत गाते हैं तो ये उत्तर दे सकता है। अगर आप बस एक विचार पैदा करते हैं तो वो इसका जवाब दे सकता है, लेकिन अगर आप बोलते हैं तो ये रिस्पॉन्ड नहीं करेगा। ये पेड़ के साथ सच है, ये चैतन्य के साथ भी सच है।